नमस्कार दोस्तों, हेल्थ हीलिंग एंड homeopathy के इस नए वीडियो में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोगों का जो टॉपिक है वो बहुत ही काम का एक टॉपिक है, क्योंकि Diabetes के पेशेंट्स को, Diabetes के जितने भी मरीज हैं उन सबको कभी ना कभी लॉन्ग टर्म अगर वो Diabetes के शिकार रहते हैं तो diabetic neuropathy होता है। तो ये क्या diabetic neuropathy प्रॉब्लम क्या है, इससे क्या होता है, क्या लक्षण इसके हैं और होम्योपैथी में किस हद तक हम लोग इसको ट्रीट कर सकते हैं, कौन सा होम्योपैथी ऐसा रेमेडी है जो हम लोग रेडी टू मेड ले सकते हैं। किसी भी diabetic neuropathy पेशेंट जो कोई भी एलोपैथी, होम्योपैथी, आयुर्वेदिक दवाई ले रहा है उसके साथ ये दवाई अपने से ले सकता है, और कब पेशेंट को इंपॉर्टेंट सिम्टम्स को जांच करके, भाप करके अपने से किसी अच्छे होम्योपैथी डॉक्टर के पास कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रीटमेंट के लिए diabetic neuropathy के लिए जाना चाहिए। ये सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को लेंदी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, <clears throat> मैं काफी वीडियो में बोल चुका हूं Diabetes का सबसे जो कॉम्प्लिकेशंस होता है, Diabetes जब शरीर में चलता रहता है सालों तक, और एक हद तक एक टाइम ऐसा आता है जब Diabetes का कॉम्प्लिकेशन शरीर में दिखना स्टार्ट होता है, तब जो बेसिकली होता है माइक्रो एंजियोपैथी, मतलब Diabetes के कारण शरीर के छोटे छोटे जो खून जाने वाले कैपिलरीज एंड वेन्यूल्स है वो ब्लॉक हो जाते हैं, एकदम स्मॉल माइक्रोस्कोपिक, आंखों में नहीं आने वाले ऐसे जो कैपिलरीज एंड वेन्स है वो ब्लॉक हो जाते हैं। फिर वहां पे नया वास्कुलराइजेशन होता है और नियोवास्कुलराइजेशन एंड माइक्रोएंजियोपैथी, ये जो दो पैथोलॉजी है ये रन करता है। मतलब यहाँ पे एक नस बंद हो गया Diabetes चलते चलते, ब्लॉकेज जो कोलेस्ट्रॉल ब्लॉकेज होता है, डिजेनरेटिव प्रोसेस ब्लॉकेज होता है, फिर दूसरा एक नस उस जगह को खून दे रहा है, नियोवास्कुलराइजेशन हुआ है, नया वेसल फॉर्मेशन हुआ है, इससे हम लोगों को तकलीफ है। इसी से हम लोगों को जितने भी रेटिनोपैथी आई में, diabetic नेफ्रोपैथी किडनी में, diabetic कार्डियोपैथी हार्ट में, diabetic जो neuropathy आज का जो टॉपिक है वो नर्व्स में होता है, खास करके पैरों में और हाथों में ये प्रॉब्लम होता है। लक्षण जो है नामनेस और रिड्यूस एबिलिटी फील पेन और टेम्परेचर चेंज, मतलब हम लोगों का हाथ और पैर सुन होना स्टार्ट हो जाता है, हम लोगों का हाथ और पैरों में ताकत नहीं रहता है, झनझनापन सुन टाइप का मैक्सिमम टाइम रहता है, टिंगलिंग और बर्निंग फीलिंग होता है, जलन हो सकता है हाथों में और पैरों में, शार्प पेन्स और क्रैम्प्स ये सब आ सकता है, मतलब दर्द जोड़ों में हो सकता है। मसल वीकनेस आता है, काफी लोगों को आया है कि Diabetes है डॉक्टर साहब, इसके लिए मसल वीकनेस बहुत ज्यादा हो रहा है। इसके बाद आता है touchy skin sensitiveness, skin sensitive हो जाता है, टच करते हैं तो बहुत ज्यादा लगता है कि बहुत ज्यादा टच कर चुका है। diabetic फुट अल्सर होता है, फुट अल्सर मतलब diabetes varicose vein and diabetes का जो प्रॉब्लम है वो, इसके कारण Diabetic foot ulcers are the ultimate result of the diabetic neuropathy, क्योंकि जो भी मैंने सिम्टम्स पहले से बताया है कि आपके हाथों में झनझनाहट, नमनेस सेंसेशन, सुन हो जाना हाथ, कभी टिंगलिंग, झनझनाहट, ऐसा टाइप का सुई चुभने के जैसा पिंचिंग सेंसेशन, ये सब होता है। होते होते एक टाइम में ऐसा आता है जब आपके कोई एक पार्ट, खास करके पैरों में या हाथों में, पैरों में ज्यादा होता है, उसमें आपका स्किन ब्लैकिश ड्राई होने लगता है, इचिंग होने लगता है। फिर उसी जगह पे एक अल्सरेशन होता है, उसको हम लोग बोलते हैं diabetic अल्सर। और वेरिकोज वेन में भी ऐसा अल्सर होता है। अगर किसी diabetic पेशेंट को वेरिकोज वेन का प्रॉब्लम है तो उसका प्रॉपर होम्योपैथी ट्रीटमेंट जरूर करा लीजिए। होम्योपैथी में वेरिकोज वेन का बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट होता है। मैं कोशिश करूंगा इस टॉपिक के ऊपर वीडियो डाल देने का, देख लीजिएगा कि कौन कौन सा मेडिसिन वेरिकोज वेन में बहुत ही अच्छा काम करता है। और इसके बाद हम लोगों का जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो है कौन कौन सा मेडिसिन। इतना तो बात हो गया, हम लोगों ने समझ लिया क्या क्या सिम्टम्स आ सकता है diabetic neuropathy में, तो इसको हम लोग होम्योपैथी में ट्रीट क्या करें। तो Diabetes है, उसके साथ नर्व्स इन्वॉल्व हो चुका है, मतलब Diabetes का मेडिसिन का साइड इफेक्ट होता है, खास करके अगर आप ज्यादा दिन से एलोपैथी ले रहे हैं या इंसुलिन के डिपेंडेंट है, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन कुछ भी नहीं कर रहे हैं, तो आपका ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो ऐसे केसेस पे आपको एक एक्सपर्ट होम्योपैथ का ओपिनियन लेना जरूरी है। उसके साथ आपको ऐसा होम्योपैथ ढूंढना है जो pure constitutional antimiasmatic homeopathy treatment करेगा। क्या है प्योर कॉन्स्टिट्यूशनल होम्योपैथी ट्रीटमेंट, मेरे चैनल पे जाइए, homeopathy doctor what you should know, ये वाला जो प्लेलिस्ट है इसको देखिए, आपको मालूम चल जाएगा। अभी हम लोग जो मेडिसिन्स आप घर में कोई भी diabetic neuropathy सस्पेक्ट होने पर घर में ओटीसी जो होम्योपैथी मेडिसिन, सिंपल मेडिसिन आप ले सकते हैं, काफी दिनों तक कुछ हद तक आराम आपको हो जाएगा, वो है, वो डिस्कस करेंगे। वो है सबसे हेड रेमेडी है कैलीफॉस। कैलीफॉस 6 पोटेंसी में लीजिए, एक चम्मच पानी में 2 बूंद डाल के डायरेक्ट आप ले लीजिए, दिन में 3 बार लगातार लेते रहिए तो diabetic neuropathy का जो प्रॉब्लम है काफी हद तक इफेक्ट आपको कम करेगा। इसको ऐसा भी कर सकते हैं कि आप लगातार 2-3 महीना लिए, फिर 1 महीना बंद कर दिए, फिर 2-3 महीना लिए, तो ऐसे करके लगातार आप ले सकते हैं कि इससे आपका बहुत ज्यादा साइड इफेक्ट्स इसका तो है ही नहीं, कुछ दूसरा मेडिसिन का साइड इफेक्ट जो Diabetes के लिए आप ले रहे हैं उसको भी मिनिमाइज करेगा। नेक्स्ट आता है एक बहुत ही अच्छा मदर टिंचर है, Helonias mother tincture. Helonias mother tincture जो Diabetes अनकंट्रोल रहता है, HbA1c बहुत ज्यादा रहता है, 8, 9, 10, 11, 12, उसके साथ diabetic neuropathy है, तो मैं उनको दो मेडिसिन एक साथ में यूज करने के लिए सलाह देता हूं, वो है कैलिफॉस 6 प्लस हेलोनियस मादर टिंचर। जैसा कैलिफॉस 6 मैंने पहले बताया, उसके साथ हेलोनियस मादर टिंचर 10 बूंद करके दिन में 3 बार खाने के बाद 2 चम्मच गर्म गुनगुने पानी में लगातार लेते रहिए। एक महीना लीजिए, एक महीना छोड़ दीजिए, फिर एक महीना लीजिए, तो आपका neuropathy आपको एफेक्ट नहीं करेगा। अगर हाथों में झंझनाहट, नीडल लाइक प्रिकिंग सेंसेशन, सुन हो जाना, हाथों में दर्द, पैरों में दर्द, ये सब ज्यादा आपको है, पैरों में भी सुन हो जाना, झंझनाहट, needle like sensation, pricking sensation है, टिंगलिंग सेंसेशन है, और ये विंटर में ठंडे में कहीं पे जाते हैं तो बढ़ जाता है, तो आपका लिए मेडिसिन है एगारिकस मस्केरियस। एगारिकस 200 आप 1 चम्मच पानी में 2 बूंद डाल के लीजिए, दिन में 2 बार लीजिए, 7 दिन लीजिए, आपका सिम्टम्स कम हो जाएगा। फिर जब भी सिम्टम्स आपको फेस हो आप रिपीट कीजिए। ऐसे करके ही इसका ट्रीटमेंट मेन फोकस हम लोगों को जहां पे करना है वो है आपको Diabetes को कंट्रोल करना है, तो neuropathy अपने आप ठीक हो जाएगा। और होम्योपैथी में Diabetes को हम लोग 100% कंट्रोल कर सकते हैं। कोई भी स्टेज का पेशेंट हो, चाहे आप बहुत दिनों से एलोपैथी या दूसरे कोई भी पैथी के ट्रीटमेंट में हो, फिर भी आप होम्योपैथी में बहुत ज्यादा हेल्प पा सकते हैं। हम लोग आपको मेडिसिन दे के लाइफस्टाइल डाइट का जो रिवर्सिबल टेक्निक है Diabetes का अप्लाई करके आपको काफी हद तक मेडिसिन का डोज कम कर सकेंगे। हाँ, कभी भी मैं किसी भी पेशेंट को नहीं बोलता हूं कि आप होम्योपैथी ले रहे हैं तो एलोपैथी मेडिसिन छोड़ दीजिए। एलोपैथी मेडिसिन ड्रग विड्रॉल ना करके ड्रग टेपरिंग करना पड़ता है। धीरे धीरे डोज कम करते करते हम लोग मेडिसिन को कम करते हैं, सडनली नहीं करते तो विड्रॉल सिम्टम जाएगा, ब्लड शुगर बढ़ जाएगा या कोई सीवियर साइड इफेक्ट्स भी हो सकता है। इसीलिए जब भी Diabetes neuropathy या Diabetes रिवर्सल का जरूरत पड़े तो आप जरूर एक एक्सपर्ट होम्योपैथ के पास ही जाइए। ओटीसी मेडिसिन खरीद के ज्यादा दिन तक मत लीजिए, थोड़ा बहुत जैसे मैंने बताया ये ले सकते हैं, इससे सिम्टम्स कम रहता है, क्योर नहीं होता है। क्योर करने के लिए या एक जगह तक केस को स्टैंड स्टिल कर देने के लिए आपको एक एक्सपर्ट सीनियर होम्योपैथ के पास जाना है। तो अगर ये वीडियो को काम का लगा है तो वीडियो को आप शेयर करिएगा अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने सोशल मीडिया पेजेस में। एंड अगर आप चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। नमस्कार।